Good morning with me, English दोनों एक साथ।
Good morning with me maths दोनों एक साथ।
हेलो एवरीवन, आज हम जो वर्ड डिस्कस करने वाले हैं दैट इज इनफ। ये जो वर्ड है इनफ, इस वर्ड का मीनिंग होता है बहुत ज़्यादा, ये हम सभी को पता है इस इनफ का मीनिंग क्या है। अब हम इस इनफ का यूज़ आज पढ़ने वाले हैं। ये जो वर्ड है इनफ स्टूडेंट्स, ये एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ होता है और यही वर्ड हमारा एडवर्ब की तरह भी यूज़ होता है। अब बात आती है एडजेक्टिव क्या होता है, एडवर्ब क्या होता है। तो हम सभी को पता है एडजेक्टिव वो वर्ड होता है जो मुझे किसी नाउन के बारे में या मुझे किसी प्रोनाउन के बारे में बताता है। एडवर्ब वो वर्ड होता है जो मुझे नाउन या प्रोनाउन के बारे में नहीं, किसी वर्ब के बारे में, किसी प्रपोजिशन के बारे में, किसी कंजंक्शन के बारे में बताता है। एडजेक्टिव मुझे नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताता है, एडवर्ब मुझे किसी वर्ब के बारे में, प्रपोजिशन के बारे में, कंजंक्शन के बारे में या किसी और शब्द के बारे में बताता है। एडवर्ब मुझे एडजेक्टिव के बारे में भी बता सकता है, एडवर्ब मुझे दूसरे एडवर्ब के बारे में भी बता सकता है। ये सारी चीज़ें हम कंसेप्ट जब पढ़ेंगे एडवर्ब का तब हम पढ़ेंगे कि एडवर्ब क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होता है। अगर मैं आज के कंसेप्ट की बात करूं तो इनफ जो है वो एडजेक्टिव की तरह भी एक्ट कर सकता है, वो एडवर्ब की तरह भी एक्ट कर सकता है। अब समझते हैं। मैंने एक सेंटेंस लिखा, he has enough money to buy a car. उसके पास इतना पैसा है जितना उसके, ही हैज़ इनफ मनी, इसके पास मतलब काफ़ी अच्छा खासा पैसा है एक कार को खरीदने के लिए। इनफ किसके बारे में मुझे बता रहा है? इनफ किस बात के बारे में मुझे बता रहा है, किस वर्ड के बारे में मुझे बता रहा है? मनी के बारे में। कितना मनी? Enough money. मनी एक नाउन है, ऐसा वर्ड जो मुझे नाउन के बारे में बता रहा है, क्या हो गया? एडजेक्टिव। यहाँ पे इनफ ने रोल प्ले किया एडजेक्टिव का। मैंने एक और सेंटेंस लिखा, मैंने लिखा he is fast enough to to lose the game. अब यहाँ पे मैं देखूं इनफ मुझे किसके बारे में बता रहा है? फास्ट के बारे में। कैसा फास्ट? Enough fast. अब यहाँ पे मुझे इनफ फास्ट के बारे में बता रहा है। फास्ट मेरा क्या है? फास्ट मेरा एडवर्ब है, तो इनफ भी क्या हो गया? इनफ भी मेरा एक एडवर्ब हो गया। तो फर्स्ट सेंटेंस में इनफ एक एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ था क्योंकि मनी के बारे में बता रहा था, जबकि सेकंड सेंटेंस में इनफ एक एडवर्ब की तरह यूज हुआ है क्योंकि वो फास्ट के बारे में बता रहा है। Now what is the point to note? Note करने का पॉइंट क्या है? जब इनफ एडजेक्टिव होगा, जब इनफ एडजेक्टिव होगा तो वो नाउन से पहले आएगा।
एडजेक्टिव नाउन के बारे में बताता है, जिसको क्वालिफाई करता है नाउन को क्वालिफाई करता है, तो अपने क्वालिफायर्स तो नाउन से पहले इनफ आएगा। और जब इनफ एडवर्ब होगा तो वो उस एडवर्ब के बाद आएगा। जब इनफ एडजेक्टिव था तो वो नाउन से पहले आया, जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है उससे पहले आया। लेकिन जब इनफ एडवर्ब था तो जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है वो उसके बाद आएगा। देखो मैंने यहाँ पे इनफ मनी लिखा था, लेकिन यहाँ पे मैंने क्या लिखा, फास्ट इनफ। इनफ को एडवर्ब के बाद में लगाया, जबकि इनफ को मैंने नाउन से पहले लगाया था। आई होप सभी को समझ में आई ये चीज़। हमने क्या चीज़ डिस्कस की, एक बार जल्दी से रिकैप करते हैं। इनफ हमारा एक एडजेक्टिव भी होता है, इनफ एक एडवर्ब भी होता है। जब इनफ एडजेक्टिव का रोल प्ले करेगा तो जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है उससे पहले आएगा, और जब इनफ एक एडवर्ब का रोल प्ले करेगा जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है उसके बाद आएगा। जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है उसके बाद आएगा जब एडवर्ब है, और जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है, जिसको वो क्वालिफाई कर रहा है उसके पहले आएगा अगर वो एडजेक्टिव है तो।
हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। और आज आपके पास मैं आ गया हूं डिविजिबिलिटी का कंसेप्ट समझाने आप लोगों को, और जो कि है by digit sum method. Guys आज बहुत अच्छा मेथड आप लोगों को बताने वाला हूं। अगर आज का मेथड आपको अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा और सेशन को जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। चलिए, जितना ज़्यादा आप सेशन को शेयर करोगे उतना ज़्यादा आपके सामने वीडियोस गाइज आती रहेंगी। चलिए, सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि डिजिट सम होता क्या है। गाइज अगर हम यहां पर देखें फाइव फोर थ्री टू वन, अगर मैं देखूं, अगर मुझे इसका डिजिट सम करना हो तो कितना आएगा, पाँच चार नौ और तीन बारह और दो चौदह और एक पंद्रह, फिफ्टीन। फिफ्टीन को फिर ऐड करेंगे गाइज आएगा सिक्स, तो इसका डिजिट सम हो गया सिक्स। अगर मैं टू थ्री नाइन टू वन इसका डिजिट सम आपसे जानना चाहूं तो कितना होगा, ओके चेक करते हैं। दो और तीन पाँच, फाइव, पाँच और नौ चौदह और दो चौदह और दो सोलह और एक सत्रह, इसको फिर ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। क्लियर है गाइज। अब क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा था जोड़ने में, आप एक काम और भी कर सकते हैं। आप डिजिट सम निकालते समय नाइन को ऐड करिए मत करिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। जिनका सम नाइन है उनको ऐड करिए मत करिए, कोई फर्क नहीं पड़ता।
चलिए चेक करते हैं। अगर मैंने यहाँ पर एक नंबर लिखा टू नाइन नाइन नाइन, मुझे इसका डिजिट सम निकालना है तो नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन को फिर ऐड करूंगा इलेवन, इलेवन को फिर ऐड करूंगा टू आ गया। लेकिन गाइज अगर आप टू नाइन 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 में नाइन को हटा भी देते तब भी डिजिट सम टू ही रह जाता। चलिए चेक करते हैं इसका डिजिट सम इस तरह से सही आ रहा है या नहीं आ रहा। देखो छः था, याद रखना आप। हम फाइव फोर नाइन हटा देते, मतलब नाइन को हटा सकते हो, जिनका सम नाइन है उनको भी आप हटा सकते हो। तो देख लीजिए ऐड करके सिक्स आ रहा है। क्लियर है गाइज? चलिए इसको भी चेक कर लेते हैं। नाइन को हटा देते हैं, दो और तीन पाँच और तीन आठ, देख लीजिए आठ आ रहा है। तो गाइज आपने क्या सीखा, डिजिट सम निकालते समय आप नाइन को ऐड करें मत करें कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा कि सर ने टेबल क्यों बना रखी है, अभी थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा। चलिए ये तो मैंने बताया आपको डिजिट सम के बारे में। अब डिजिट सम आपको कैसे हेल्प करता है डिवीजन में। गाइज अगर आपको कहीं पर इसे डिवाइड करने की ज़रूरत पड़ी तो आप सब जानते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन इसको इजी बनाने के लिए हम डिजिट सम मेथड का यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। नाइन नाइन हटाया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार और तीन सात और दो नौ हटाया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाइज यहाँ पे बचा फोर डिवाइडेड बाय चार चार आठ और दो दस, टेन, टेन को फिर ऐड करोगे आएगा वन, यानी कि हुआ फोर डिवाइडेड बाय वन। तो ये जो टेबल है यहाँ पर, ये टेबल हमें ये बताती है कि अगर अपॉन में वन आया है तो आपको वन से डिवाइड नहीं करना है, इंटरचेंज करके वन से मल्टीप्लाई कर देनी है। Four into one that is four. Suppose कीजिए यहां पर अपॉन में आता टू, तो आपको टू से डिवाइड नहीं करना था, उसको इंटरचेंज करके फोर फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर देना था। मैं एक एग्जांपल और भी ले लूंगा आपके सामने, ठीक है। चलिए तो हमारा आंसर यहाँ पर फोर आया। अब देखते हैं इनमें से किसका डिजिट सम फोर आ रहा है। तो देखते हैं, आठ और एक नौ हटा देते हैं, थ्री, छः और तीन नौ टू, आठ और एक नौ दैट इज फोर, इसका आ गया है, ठीक है। चलिए आगे चेक करते हैं, आठ और एक नौ यानी कि फाइव, यानी कि हमारे आंसर में हमें डिजिट सम चाहिए था चार, जो कि यहाँ पर चार बखूबी आ रहा है। तो गाइज इसका ये आंसर हो गया। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, लेकिन हम एक एग्जाम्पल यहाँ पर और ले लेते हैं। चलिए गाइज इस क्वेश्चन को देखते हैं कि ये क्वेश्चन कैसे होता है डिजिट सम की हेल्प से। यहाँ पर हम देखते हैं सिक्स थ्री नाइन आठ और दो दस और तीन तेरह, थर्टीन को फिर हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर गाइज आ जाएगा four divided by two, that is four by two. Four by two आ गया। मैंने फिर आपसे कहा था अगर अपॉन में टू आया है तो आपको टू से डिवाइड नहीं करना, इसका इंटरचेंज कर देना है फाइव के साथ, यानी कि फोर इंटू फाइव। आपको जैसे अपॉन में टू आया तो टू के साथ टेबल में है फाइव, तो आपको टू से डिवाइड नहीं करना है, आपको पाँच से मल्टीप्लाई कर देनी है। तो चार पंजे बीस, और इसको फिर ऐड करेंगे, यानी कि इसका डिजिट सम है गाइज टू। चलिए देखते हैं क्वेश्चन में किसका डिजिट सम यहाँ पर टू आ रहा है और वही हमारा आंसर भी होगा। तो देखते हैं, सिक्स थ्री नाइन हटा देते हैं, टू। चलिए चेक करते हैं आगे, पाँच और तीन आठ और दस, टेन को फिर ऐड करेंगे वन, छः और तीन नौ थ्री, छः और तीन नौ दैट इज फोर। तो डिजिट सम हमारा आंसर आया था टू और टू हमारे इससे मैच कर गया, तो गाइज थ्री सिक्स जीरो टू इसका फाइनल आंसर हो गया। चाहे तो आप कैलकुलेटर से भी चेक कर सकते हैं। ये था method digit sum method. Guys इससे बहुत बड़े बड़े डिवीजन के क्वेश्चंस यूं चुटकियों में सॉल्व हो जाते हैं। और अगर आपको ये कंसेप्ट अच्छा लगा हो तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। और गाइज इसी तरह के और बहुत सारे वीडियोस आपके सामने मैं डेली सुबह सात बजे लाता रहूँगा।
Students, you will learn a rule of English and a rule of maths regularly with us from now onwards.
तो गाइज अगर आपको सेशंस बहुत अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करना ना भूलें, और अगर आप ऐसी वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें
You will meet us every day at 7 a.m.
और शेयर जरूर करो।